नमस्कार साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का कि आप सभी लोगों ने इतने समय तक इस चर्चा का आप लोग हिस्सा रहे, आलाकि ये चर्चा अंदर हो रही थी, लेकिन चर्चा के विशह में चर्चा पूरे देश में हो रही थी और इसमें आप सभी की बहुत बड़ी भूमिका है तो इसके लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूं राश्ट्रमंच की ये प्रतम बैठक है जिसमें सभी साथी जो आ सके जो सदसे पहले भी आते रहे हैं पार्टियों के डायरे से उपर उठकर के राश्ट के मुद्दों पर अपनी सोच र देश में बेहद आवश्यक है कि एक आल्टरनेट विजन तयार किया जाए एक ऐसी सोच तयार की जाए जो वाकई इस देश के जुलंत मुद्दों पर जिसे देश का आम नागरिक जुड़ा रहता है और जिसे वो आगे बढ़ने की सोच सकता है उन मुद्दों पर वो सोच बुलंद हो तो उस आल्टरनेट विजन के लिए रास्त्रमजत ने अधिकरित किया है कि एश्वंत सिना जी जो की इसके मुख्य फाउंडर हैं वो एक टीम गठित करेंगे जो हर प्रकार के मुद्दे पर एक मजबूत विजन देश को देगा इस विजन का हिस्सा देश के नागरिक होंगे देश की सामाजिक संस्थाएं होंगी राजितिक दल इस विजन का हिस्सा बनेंगे और इस तरीके से ऐसा नहीं होगा कि हमारे युवा देश में विजन का आकाल हो और खासकर सिर्फ इसलिए अकाल हो जाए कि मौजुदा सरकार किसी विजन पर काम नहीं कर तो एक पहला निचोड इसका ये है उस विजन में तमाम चीज़ें होंगी आप सभी लोग ग्राउंट ये कवर करते हैं चाहे वो अर्थिवस्था की बात हो विरोजगारी की बात हो किसान के मुद्दे हो देश की लोकतंत्र की विवस्था की बात हो प्रेस की बात हो हर तरह के मुद्दे उस विजन का का हिस्सा बनेंगे और वो विजन इंक्लूजिव विशन होगा वो एक पॉजिटिव विजन होगा देश को आगे बढ़ाने वाला वो एक कन्फरेंटेशनल विजन की बात नहीं है ये पॉस्टिव विजन की बात है अगली पीड़ी के ल है या अपने तरीके से काम करने वाला कोई सामाजिक कारे करता है सामाजिक संगठन है स्कूल और कॉलेज से जुड़े हुए अध्यापक हैं शिक्षक हैं या कॉलेजों में पढ़ने वाले वो बच्चे हैं जिनके पास अपने आने वाले भविश्य की चिंता भी है और सब्सक्राइब करते हैं तो यह दूसरी महत्यूपुन बात आज राष्ट्रमंच ने तए कि मंच की चर्चाओं में यह भी सामने आया कि किस तरीके से पेट्रोल और डीजल की लगातार उची कीमते देश के हर नागरिक को खासकर किसानों को और मध्यमवर को लगातार तता कीजिए और सरकार को नए राष्टे खोजने पड़ेंगे लेकिन इस तरीके से देश के आम नागरी को प्रतारित नहीं किया दा सकता इस तरीके के अन्य मुद्दों पर भी राष्ट्रमंच रुख रखेगा इसके अलावा अंततह यही कहूंगा कि राष्ट्रमंच की अग और किसको सम्मिलित कर सकते हैं तो हम लगातार प्रयाश करेंगे कि इस मंच में हम अन्य साथियों को सम्मिलित कर सके हैं क्या मम्तब एनर्जी के बारे में बात हुआ कि मम्तब एनर्जी के नाशनल रोल के बारे में बातचीत हुई देखे रास्टमंच में क्योंकि तमाम पार्टियों के नेता रहे सांसद रहे पूरु सांसद रहे प्रफिसर अरुन कुमार जैसे अर्थशास्ती रहे, जैसे सेपी शार है, जावेद अक्तर जी रहे हमने हम यह मानते हैं कि जब देश के मुद्दे जो उसके मुख्य मुद्दे हैं जो आम नागरी के रोजमरा जीवन की बहतरी से जुड़े हुए हैं जब वो मुद्दे सामने आएंगे तो अपने आप उस तरह के सोलुशन उभरेंगे महत्वपूर्ण यह कि नागरी कौन सी मुद्दों को प्रधानता देता है और वो वो मुद्दे इस देश के भविश्य को निर्धारित करेंगे अगली बैठक कब होगी उसका भी दिन तय नहीं हुआ है लेकिन उससे पहले यह प्रयास किया जाएगा कि उसमें तमाम पार्टियों के लोगों को जो एक एक राय रखते हैं उनको सम्मिलित किया जाए और जो आप कह रहे हैं कि धाई गंटे तक बैठक चली जब इतने महत खिल पूर्ण काम करने वारे लोग विभिन इस्वीं पर काम करने वारे लोग जिनकी इंडिपेंडन पॉब्लिक स्टैंडिंग है जब वह साथ आते हैं तो ये जो भी चर्चा होती हैं वह देश के रास्त्रियों और राजनीतिक मुद्द्दों पर होती है तो यह जो पहली बात कि राश्टमंच ने जैसा मैंने शुरू में कहा कि जो निचोर था मैंने आप लों के सामने रखा निचोर था कि देश में एक ठोस मजबूत और टनेट विजन होना चाहिए और विजन के पीछे ऐसे लोगों के दिखने चाहिए जिन्हों और त्वने शुरू पर काम किया है जहां तक आपने का राजितिक पार्टियों के जु़ने का जब से राश्टमंच का घठन हुआ है तब से अपनी पार्टी की से विभिन पार्टी के दल राश्टमंच से जुड़े रहे हैं और आगे विढटे रहेंगे हैं। dogert man देखिए जब किस देश में चर्चाएं इस बात पर होने लगेंगी कि युगाओं को रोजगार कैसे मिलेगा किस तरीके से आम नागरिक को पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ा करके प्रतारित नहीं किया जाएगा या किसानों को प्रतारित नहीं किया जाएगा जब चर्च झाल झाल